आज हम देखेंगे आंकड़ों की केंद्रीय प्रवृत्ति के मापों, माध्य, माध्यक और बहुलक से जुड़े कुछ दिलचस्प उदाहरण। एक गांव में सरकार ने निशुल्क चिकित्सा जांच शिविर का आयोजन किया। जांच के दौरान मधुमेह के मरीजों का ब्लड शुगर का स्तर नीचे दर्शाया गया है। प्रस्तुत आंकड़ों का माध्य ज्ञात कीजिए। यहाँ हमें प्रेक्षण और इनकी बारंबारता दी गई है, इसलिए माध्य यानी Mean प्राप्त करने के लिए हमें इस सूत्र का प्रयोग करना चाहिए। इसमें x दंड माध्य है, xi प्रेक्षण और fi उसकी बारंबारता है तथा n सारणी में प्रविष्टियों की संख्या है। इस स्थिति में n बराबर पाँच है। यहाँ हम इस प्रकार सारणी बनाएंगे जिसमें पहले स्तंभ में xi यानी प्रेक्षणों को दर्शाएंगे, दूसरे स्तंभ में fi यानी बारंबारता को दर्शाएंगे, तीसरे स्तंभ में प्रेक्षण और उसके बारंबारता का गुणनफल यानी fi xi दर्शाएंगे। यहाँ प्रेक्षणों की बारंबारता का योग 30 है, जिसका अर्थ यह है कि मधुमेह के कुल 30 मरीजों की ब्लड शुगर के स्तर की जांच की गई है। अब हम प्रत्येक प्रेक्षण के लिए fi xi यानी fi गुणा xi ज्ञात करेंगे। पहले प्रेक्षण के लिए f1x1 बराबर 125 गुणा 5 बराबर 625 है। इसी तरह हम अन्य प्रेक्षणों के लिए fi गुणा xi ज्ञात कर लेंगे। अब हम fi xi का योग ज्ञात कर लेंगे जब i 1 से 5 तक विचरण करता है, जो हमें प्राप्त होगा 4674। इस तरह हमें माध्य 155.8 प्राप्त होगा। अगला उदाहरण, नीचे दर्शाए गए आंकड़े आरोही क्रम में व्यवस्थित है। यदि इन आंकड़ों का माध्यक यानी मीडियन छप्पन है तो x का मान ज्ञात कीजिए। दर्शाए गए आंकड़ों में प्रेक्षणों की कुल संख्या आठ है। संख्या आठ एक सम संख्या है। हम जानते हैं कि यदि प्रेक्षणों की कुल संख्या n एक सम संख्या होती है तो माध्यक n बटे दो वे और n बटे दो धन एकवें प्रेक्षणों का माध्य होता है। इसलिए यह चौथे और पांचवें प्रेक्षण का माध्य माध्यक होगा। यह चौथा प्रेक्षण x धन तीन है और पांचवा प्रेक्षण दो x ऋण ग्यारह है, इसलिए माध्यक है कोष्ठक में x धन तीन धन कोष्ठक में दो x ऋण ग्यारह विभाजित दो। प्रश्न से ज्ञात होता है कि माध्यक छप्पन है, इसलिए इसे हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं। इसे इस प्रकार सरल कर हमें x का मान प्राप्त होता है चालीस।
अगला उदाहरण, किसी कक्षा के 11 विद्यार्थियों ने 200 अंकों के विज्ञान की ओलंपियाड में भाग लिया। इन 11 विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त किए गए अंक इस प्रकार हैं। तो क्या आप बता सकते हैं कि केंद्रीय प्रवृत्ति यानी सेंट्रल टेंडेंसी का कौन सा माप दर्शाए गए इन आंकड़ों का अच्छा प्रतिनिधित्व करेगा? एक ऐसी माप जो आंकड़ों के संपूर्ण समूह का एक एकल मान से प्रतिनिधित्व करे, केंद्रीय प्रवृत्ति की माप कहलाती है। दर्शाए आंकड़ों का प्रतिनिधि मान ज्ञात करने के लिए हम केंद्रीय प्रवृत्ति के प्रत्येक माप का मान ज्ञात करेंगे। माध्य है चौरासी दशमलव शून्य नौ। अब माध्य ज्ञात करने के लिए हम आंकड़ों को इस प्रकार आरोही क्रम में व्यवस्थित करेंगे। यहाँ कुल प्रेक्षणों की संख्या 11 यानी विषम संख्या है, इसलिए यहाँ माध्यक छठवां प्रेक्षण यानी संख्या तिहत्तर है। दर्शाए आंकड़ों के समूह में प्रत्येक प्रेक्षण केवल एक बार आया है, इसलिए आंकड़ों के समूह का प्रत्येक प्रेक्षण बहुलक है। अब यदि हम तीनों मापों की तुलना करें तो हम देखते हैं कि ज्यादातर विद्यार्थियों के चौरासी से कम अंक है, इसलिए संख्या चौरासी दशमलव शून्य नौ से विद्यार्थियों के अंकों का कोई भी सन्निकट आकलन यानी अप्रॉक्सीमेट एस्टिमेट प्राप्त नहीं होता। ऐसा इसलिए है क्योंकि यह अंक बावन और 175 दो चरम मान यानी एक्सट्रीम वैल्यूज है। आंकड़ों के समूह में कुछ आंकड़ों के बीच में अंतर बहुत ज्यादा है, इसलिए माध्य आंकड़ों के इस समूह का उत्तम प्रतिनिधित्व नहीं कर रहा है तथा आंकड़ों के इस समूह के बहुलक का कोई एक निश्चित मान नहीं है, इसलिए बहुलक भी आंकड़ों के इस समूह का उत्तम प्रतिनिधित्व नहीं कर रहा। अब यदि माध्यक की बात करें तो माध्यक का मान तिहत्तर है। यहाँ संख्या तिहत्तर विद्यार्थियों को प्राप्त अंकों का प्रतिनिधित्व अधिक प्रभावशाली रूप से कर रही है तथा इस पर चरम मान 175 का अत्यधिक प्रभाव नहीं हो रहा, इसलिए माध्यक तिहत्तर आंकड़ों के इस समूह का उत्तम प्रतिनिधित्व कर रहा है। तो आज हमने देखे केंद्रीय प्रवृत्ति के मापों, माध्य, माध्यक और बहुलक के उदाहरण।